दोस्तों कहा जाता है कि टूटी हुई टहनियाँ ही पतवार बनती है, चिंगारी भड़क कर ही अंगार बनती है। फिर से सुनिएगा, टूटी हुई टहनियाँ ही पतवार बनती है, चिंगारी भड़क कर ही अंगार बनती है। रौंदा गया हो बेबस समझकर जिस मिट्टी को, रौंदा गया हो बेबस बेबस समझकर जिस मिट्टी को, वही मिट्टी एक दिन ऊंची मीनार बनती।
हेलो गुड मॉर्निंग, नमस्कार। मैं दीपक सिंह स्वागत करता हूं आपका अपने इस YouTube channel the study mail पे। चलिए आज हम लोग बात करने वाले हैं त्रिकोणमिति पे। पिछले दिनों हम लोगों ने त्रिकोणमिति के इंट्रोडक्शन के बारे में पढ़ा था, तो उसमें हम लोगों ने आठ दशमलव एक का दो क्वेश्चन कर लिया था। आज हम लोग उसका तीसरा क्वेश्चन से लेके आगे बढ़ते चलेंगे, ठीक है। तो चलिए बिना समय गवाए हम इसको स्टार्ट करते हैं और आप लोग भी वीडियो से जुड़े रहिए और देखते रहिए The study mail, ठीक है। चलिए बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, तीसरा जो क्वेश्चन है वो हम देखते हैं। तीसरा क्वेश्चन कह क्या रहा है। तीसरा क्वेश्चन में बेसिकली दिया गया है आपको कि यदि साइन ए बराबर तीन बटा चार दिया गया है तो कॉस ए और टेन ए का मान परिकलित कीजिए। परिकलित मतलब उसका मान निकालिए कि क्या होगा उसका मान, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कि क्या है। दिया है क्वेश्चन में आपका कि sine A is equal to three by four, ठीक है। तो हमको निकालना है कॉस ए और टेन ए का मान निकालना है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, एक समकोण त्रिभुज की रचना करेंगे। इस तरह का समकोण त्रिभुज है जिसमें देखिए साइन ए बराबर होता है क्या, पहले साइन ए जो होता है, साइन ए बराबर फार्मूला होता है पी बटा एच। तो चलिए एच हमको पता चल गया, एच सबसे जानते हैं त्रिभुज की सबसे लंबी भुजा एच कहलाती है, तो एच हो गया फोर और पी है तो पी का निर्धारण हम एक कोई भी मान रख लीजिए ए बी सी, त्रिभुज का नाम नामकरण कर देते हैं जिसमें बी समकोण रहने देते हैं और कोण यहाँ बन रहा है तो सामने वाला लंब हो जाएगा, तो लंब यह हो गया। तो यहाँ पे P का वैल्यू जो तीन है वो तीन यहाँ पे आ जाएगा। तो चलिए P का वैल्यू पता है, H का वैल्यू पता है, तो B का वैल्यू निकाल लेंगे। B बराबर होता है root under H square minus P square, तो एच स्क्वायर कितना हो जाएगा, चार चौका सोलह माइनस तीन तो तीन तिहाई कितना हो जाएगा नौ, तो घटाइएगा तो रूट सेवन आ जाएगा, ठीक है। ये आपका रूट सेवन आ रहा है। चलिए b का मान आ गया आपका रूट सेवन। चलिए इसी आधार पे हम इसका वैल्यू पुट करेंगे तो आपका सॉल्यूशन हो जाएगा cos A is equal to B बटा एच होता है, बी बटा एच, बी का मान हो गया रूट सेवन और एच का मान फोर, ये आपका पहले का आंसर। और टेन ए जो है ये पी बटा बी होता है, तो देखिए पी का मान पहले से पता है थ्री और बी का मान पता चल गया root seven, three by root seven. इस तरह से आपका इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। ऐसे ही ये क्वेश्चन बनेगा। तो चलिए अब फिर से हम अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन जो कह रहा है, हाँ चलिए अगला क्वेश्चन है, इसको पहले मैं मिटा दूँ, आप इसको नोट कर सकते हैं, ठीक है। ऐसे इसका क्वेश्चन का आंसर बनेगा।
चलिए अगले क्वेश्चन की हम लोग बात करें चौथे नंबर की, तो उसमें दिया है पंद्रह cot A is equal to eight. तो हमको बेसिकली निकालना है साइन ए और सेक ए का मान निकालना है, ठीक है। हमको इस दोनों का मान निकालना है। सबसे पहले दिया क्या है, पंद्रह कॉट ए बराबर आठ दिया है, तो सबसे पहले इसको हम कॉट ए का वैल्यू निकालेंगे, जिसमें से जो भी दिया रहे कॉट बराबर होता है बी बटा पी होता है, ठीक है। तो बी बटा पी जो दिया है ना, तो उसमें हम एच का वैल्यू परिकलित करेंगे। एच बराबर क्या होता है, root under P square plus B square. चलिए उसको निकालते हैं पाइथागोरस प्रमेय से। इसको आप फिगर बना के बनाइएगा तो अच्छा लगेगा, दिखने में अच्छा लगेगा, नंबर भी इसमें देता है, ठीक है। तो चलिए कॉट ए है, तो कॉट ए बराबर होता है क्या, यहाँ पे देखिए कॉट ए का मान यहाँ से आठ बटा पंद्रह आ जाएगा, ये पंद्रह इधर गुना में इधर आके भाग करेगा, तो कॉट ए बराबर होता है बी बटा पी। देखिए बी का मान आठ और पी का मान पंद्रह है, तो यहाँ से हम ए बी सी त्रिभुज की एक रचना कर देंगे, ठीक है। इसमें से कोण ए ही बन रहा है, तो कोण ए को यहाँ से लेके चलेंगे तो सामने वाला लंब हो जाएगा, तो पी हो जाएगा पंद्रह और बी हो जाएगा आठ। तो चलिए अभी एच का मान निकालना है, तो एच बराबर जहाँ सिंपली जानते हैं P square plus B square, यानी लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर, तो इसका चौंसठ हो जाएगा, आठ का स्क्वायर चौंसठ है प्लस पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस, जोड़ोगे तो दो सौ कितना जाएगा, पाँच चार नौ आ जाएगा, छः दो आठ आएगा, दो सौ नवासी, जो कि सत्रह का वर्गमूल होता है, सत्रह का वर्ग होता है दो सौ नवासी। तो ये आपका आ गया सत्रह। इस तरह से आपका एच का मान पता चल गया। जब एच का मान पता चल जाएगा तो आसानी से इसका वैल्यू पुट कर देंगे। देखिए अब यहाँ से हमको सॉल्यूशन में पुट करना है कि sine A is equal to होता है पी बटा एच, तो पी का मान यहाँ से कितना है पंद्रह और एच का मान कितना आ गया सत्रह, ठीक है। अब देखिए सेक ए जो है, सेक ए बराबर क्या होता है फार्मूला, एच बटा बी होता है। एच का मान सत्रह है, बी का मान कितना आ गया आपका, बी का मान पहले से दिया हुआ है आठ, तो इस, इस तरह से आपका आंसर आ गया, ठीक है, सत्रह बटा आठ। आप इसे चेक कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन को लेके चलते हैं, नोट कीजिए और अगले क्वेश्चन को लेके चलते हैं आगे। चलिए अगला क्वेश्चन है, सेक थीटा बराबर दिया है तेरह बटा बारह हो तो अन्य त्रिकोणमितीय अनुपात परिकलित कीजिए। सेक का वैल्यू दे दिया तेरह बटा बारह, तो अन्य सभी त्रिकोणमिति के जैसे हो गया sine A, cos A, tan A, cot A, और सेक का तो वैल्यू दिया है और कॉस ए सेक का, यानी पांचों का वैल्यू हमको क्या करना है, निकालना है, फाइंड करना है। तो चलिए देखिए कैसे फाइंड करते हैं हम इसको। पांचवा नंबर है ना, चलिए यहाँ से एक डायग्राम बना लेंगे समकोण त्रिभुज का। पहले इसका जो दिया है वो लिख लेते हैं।
सेक थीटा बराबर दिया है आपको तेरह बटा बारह। तो हम फार्मूला जानते हैं एच बटा बी होता है, तो यहाँ से एच का वैल्यू तेरह है, अब बी नहीं पता तो पहले त्रिभुज की रचना कीजिए ए बी सी, जिसमें से थीटा दिया है, ये थीटा बनाइए, इसको थीटा बनाइए तो सामने वाला लंब हो जाएगा, तो लंब ये हो गया, तो आधार का मान दिया है बारह, लंब नहीं पता तो हम एक फार्मूला जानते हैं, क्या जानते हैं, पी बराबर root under H square minus B square, ठीक है, जो मैंने पिछले क्लास में आपको इस फार्मूले को दे दिया था और याद भी करवा दिया था, ठीक है ना। तो चलिए एच स्क्वायर यहाँ से देखिए तेरह का स्क्वायर वन सिक्स नाइन माइनस बारह का स्क्वायर वन फोर फोर, दोनों को घटाइएगा तो आ जाएगा ट्वेंटी फाइव, और ट्वेंटी फाइव का वर्गमूल जो होता है वो फाइव होता है, तो यानी पी का जो मान आ गया वो पाँच आ गया। इस तरह से आप पी का मान निकाल लीजिएगा, ठीक है। अब जो मान डालने के लिए बोल रहा है, त्रिकोणमिति के अन्य सभी अनुपातों का मान डालने के लिए बोल रहा है, वो देखिए कैसे करते हैं। तो यहाँ से sine theta is equal to होता है पी बटा एच, तो पी का मान कितना है पाँच और बारह, एच का मान कितना हो गया तेरह। सिंपली इसका वैल्यू जो है डालते चले जाएंगे। कॉस थीटा बराबर हो जाएगा बी बटा एच, तो बी बटा एच है तो इसका सिंपली वैल्यू डालिए, बी का कितना है बारह और एच का तेरह, और टेन का हो जाएगा, टेन का होता है पी बटा बी, तो यहाँ से हो जाएगा पी का पाँच हो जाएगा बी का बारह, और कॉट का इसका ठीक उल्टा हो जाएगा, टेन का बी बटा पी, तो हो जाएगा बारह बटा पाँच, ठीक है। और उसके बाद कॉसेस, क्योंकि कॉस का तो दे ही दिया है, कॉसेस का हो जाएगा एच बटा पी, तो एच हो जाएगा तेरह और पी हो जाएगा पाँच। इस तरह से आपका ये पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, क्योंकि टोटल पद होता है छः, त्रिकोणमिति का टोटल पद कितना होता है छः होता है, लेकिन हमको एक पद पहले से दिया हुआ है उसके थ्रू पांच और पदों को निकालना है, इसीलिए हम मेरा टोटल यहाँ पे देख सकते हैं पाँच आया है, ठीक है ना। तो इस तरह से आप इसका बना सकते हैं। और उसके बाद चलिए बहुत आसानी से ये बन गया। देखिए पहले हम लोगों ने क्या किया कि जो पी का मान नहीं दिया था वो पी का मान निकाला है और उसके बाद डायरेक्ट वैल्यू पुट किया है, बहुत आसान तरीका से बन गया ना। चलिए इसके बाद हम लोग अगला क्वेश्चन को लेके चलते हैं। अगला क्वेश्चन में बोल रहा है कि कोण ए और कोण बी न्यून कोण है, जहां कॉस ए बराबर कॉस बी दिखाना है हमको। देखिए ध्यान से देखते चलिए, हम क्वेश्चन लिख नहीं रहे हैं क्योंकि लिखने में थोड़ा समय ज़्यादा जाएगा ना, इसलिए हम क्वेश्चन इसको लिख नहीं रहे हैं। जो भी है आपको बता देते हैं, ठीक है। कोण ए और कोण बी न्यून कोण है, न्यून कोण है, ठीक है, न्यून कोण है। तो हमको दिखाना है कॉस ए बराबर कॉस बी, तो कोई दिक्कत नहीं है, दिखाने के लिए कोई दिक्कत नहीं है। सबसे पहले दो डायग्राम बनाइए, चूँकि कॉस ए है और कॉस बी है, एंगल इसमें दोनों का अलग अलग है, तो एक फिगर से काम चलेगा नहीं, इसलिए हम लोग दो फिगर बनाएंगे। देखिए एक यहाँ पे, एक यहाँ पे। यहाँ पे देखिए ए एंगल इसका ए देंगे, इसका एंगल बी देंगे, कुछ भी नाम डाल दीजिए, इसका कुछ भी नाम डाल दीजिए, पी क्यू डाल दीजिए, पी को समकोण रहने दीजिए, क्यू को इसको यहाँ पे रहने दीजिए, इसका नाम डाल दीजिए सी डी, ठीक है। ये आपका हो गया क्यू पी ए, ठीक है, इसका हो गया डी सी बी, ठीक है। त्रिभुज, दो त्रिभुज हो गया। अब हमको दिया क्या है, यहाँ पे लिखेंगे दिया गया है कॉस ए बराबर कॉस बी, इतना तो क्वेश्चन हमको दे दिया है। उसके बाद क्या करेंगे, उसके बाद जो है इसका मान डालेंगे, कॉस ए बराबर कॉस बी दिखाना है, तो कॉस ए का वैल्यू क्या हो जाएगा, यहाँ से देखो बी बटा एच होता है ना, तो बी का मान क्या हो जाएगा, सामने वाला लंब है तो बी हो जाएगा पी ए, तो पी ए बटा क्या हो जाएगा क्यू ए बराबर हो जाएगा आपका सी बी बटा बटा डी बी, ये आपका बराबर हो गया, ठीक है। अब ये बराबर हो गया, इसको हम क्या मान लेंगे, के के बराबर मान लेंगे, क्या मानेंगे, के के बराबर माना, के के बराबर, ठीक ना, के के बराबर मान लिए। अब क्या करना है, यहाँ पे, यहाँ पे इसका के का वैल्यू यहाँ पे निकालेंगे, यहाँ पे इसको के के बराबर करेंगे, पहले इसको के के बराबर करेंगे, फिर इसको के के बराबर करेंगे, तो यहाँ से क्या आ जाएगा, पी ए बराबर आ जाएगा क्यू के क्यू ए, यहाँ पे आ जाएगा आपका के इंटू क्यू ए, तथा सी बी बराबर आ जाएगा के into D B, के इंटू डी बी, ये आपका आ गया। उसके बाद क्या करेंगे, अब दोनों को यहाँ पे पी ए नहीं होगा, पी क्यू ना होगा, पी क्यू नहीं, ठीक है। यहाँ पे देखिए अब हमको क्या करना है ना, अब त्रिभुज, दोनों त्रिभुज में अब समीकरण को, अब त्रिभुज क्या है ए पी क्यू तथा त्रिभुज बी सी डी में, A P Q, A P Q B C D, यानी दो त्रिभुज है, दोनों त्रिभुज में अब हम क्या करेंगे, दोनों त्रिभुज के समीकरण को बनाएंगे, मतलब एक जगह इकट्ठा करेंगे, मतलब इसको सिमिलर करेंगे, समानांतर करेंगे दोनों त्रिभुज के, दोनों त्रिभुज को समानांतर करेंगे तभी ना हमको बराबर दिखाना है, तो दोनों त्रिभुज को समानांतर करेंगे, यानी एक दूसरे को इक्विवेलेंट दिखाना है, बराबर दिखाना है, तो उसको समानांतर करेंगे। तो दो त्रिभुज हम लोगों ने ले लिया, त्रिभुज ए पी क्यू तथा त्रिभुज बी सी डी, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, यहाँ पे हमको निकालेंगे पी क्यू, यानी लंब का मान निकालेंगे, चूँकि हमको दो चीज़ का मान पता है ना, तो इसमें लंब का मान निकालेंगे पी क्यू, और उसमें क्या हो जाएगा सी डी, इसमें पी क्यू, उसमें हो जाएगा बी सी हो जाएगा, उसमें हो जाएगा सॉरी बी सी हो जाएगा। ओके, अब यहाँ से देखिए बी सी हो गया, अब इसका बी सी नहीं सी डी नहीं था, हाँ सी डी हो जाएगा। अब यहाँ से इसका वैल्यू निकालिए, तो इसका पी क्यू का वैल्यू यहाँ से निकालिए कितना हो जाएगा, ये देखिए लंब दिया है तो यहाँ से आपका आ जाएगा रूट अंडर क्या आ जाएगा, root under A Q square, root under A Q square minus P B P A square, A Q square minus P A square, आ इसका आ जाएगा सी डी का D D B square minus C D का ना निकाल रहे हैं, तो इसमें H square minus B square C B का स्क्वायर, ये आपका आ गया। देखिए यहाँ से सी बी का वैल्यू हमको पता है और पी ए का वैल्यू पता है, यहाँ पे दो चीज़ का वैल्यू पता है ना। अब इसका वैल्यू हम पुट कर देंगे, सिंपली इसका वैल्यू पुट करेंगे। चलिए वैल्यू पुट कीजिए, ए क्यू का पता है, ए क्यू का यहाँ है तो ए क्यू का यहाँ से निकाल लेंगे, ठीक है ना। ए पी ए क्यू का निकाल लेंगे यहाँ से। चलिए अब यहाँ से देखिए इसको सिंपली और तोड़ते हैं, यहाँ पे आ जाएगा के इंटू बी डी का स्क्वायर और माइनस आ जाएगा के इंटू बी सी का स्क्वायर, ठीक है। अब बटा में जो है सो वही रहेगा, रूट अंडर डी बी का स्क्वायर माइनस सी बी का स्क्वायर, ठीक है। चलिए अब इसको एक बार और सिंपली इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो आपका आ जाएगा रूट अंडर, यहाँ से देखिए के स्क्वायर है, के स्क्वायर है, ये दोनों स्क्वायर में है तो कॉमन निकाल लेंगे तो ये के बाहर चला आएगा, स्क्वायर एगो खत्म हो जाएगा। जिससे देखिए के यहाँ पे स्क्वायर है, यहाँ पे भी स्क्वायर है, इसमें दोनों में से के स्क्वायर कॉमन निकालेंगे, जब रूट है रूट के बाहर आने पर ये के, ये सिर्फ के हो जाएगा, ओनली के हो जाएगा, ठीक है ना, के हो गया। उसके बाद देखिए बी डी स्क्वायर बच जाएगा माइनस बी सी स्क्वायर बच जाएगा, बटा जो है सो बच जाएगा root under B D S, D B है इसको बी डी भी लिख सकते हैं, B D square minus C B को बी सी भी लिख सकते हैं, बी सी स्क्वायर, यानी आगे पीछे लिख सकते हैं, ठीक है। इस आ, इसके इसको देखिए सिंप्लीफाई करेंगे तो ये के के बराबर आ गया, किसके बराबर आ गया आपको, ये के के बराबर आ गया, ठीक है। इतना तक समझ गए। सिंपली क्या करना है, जो कॉस ए बराबर कॉस बी दिया है और उसके बाद क्वेश्चन से दिया है, उसके बाद पी ए और पी क्यू का वैल्यू, क्यू ए का वैल्यू दिया है, मतलब यहाँ पे हम इसको के मान लिए हैं, इसका जो मान होता है ना बी बटा एच होता है, उसके थ्रू इसको हम के मान लिए हैं। उसके बाद इसका सिंपली जो जो दो का मान दिया है तो हम लंब का मान निकाल लिए हैं, ठीक है, यहाँ तक समझ गए। उसके बाद अब क्या करेंगे ना, इसको दोनों को अब इकट्ठे हम जोड़ेंगे, इसको समीकरण दो मान लीजिए, ठीक ना। एक वाला समीकरण यहाँ पे है आपका, एक वाला समीकरण ये है और ये समीकरण दो है। ये दोनों समीकरणों को हम अब एक जगह समीकरण एक और समीकरण दो को समतुल्य करेंगे, यानी बराबर करेंगे। देखिए कैसे होता है, इसको मैं मिटा देता हूँ, ठीक है, पूरे को, फिगर को भी मैं मिटा देता हूँ, ठीक है, आप लोग फिगर नोट कर लीजिएगा। चलिए समीकरण यहाँ पे अब लिखेंगे समीकरण एक और समीकरण दो से, ठीक है। अब देखिए था ए पी बटा बी सी बराबर था ए क्यू बटा बी डी बराबर था पी सी बट पी क्यू बट पी क्यू बटा सी डी हो जाएगा, ठीक है। ये समीकरण और एक समीकरण एक और समीकरण दो से हुआ है। अब लिखेंगे अतः त्रिभुज कितना है ए पी क्यू ये पैरेलल है, ये समरूप है त्रिभुज बी सी डी, ये समरूपता का चिन्ह है, ठीक है, ये समरूप है त्रिभुज बी सी डी के, इसलिए हम लिख सकते हैं, इसलिए हम कह सकते हैं कॉस ए, सीधे बोलिए ना यहाँ पे कोण ए बराबर कोण बी, प्रूव्ड, ठीक है, ये हमको प्रूव्ड करके दिखाना था, इस तरह से हम कर सकते हैं, ठीक है। अब चलिए इसी तरह से बहुत इजी क्वेश्चन था दोस्तों, इसको बढ़िया से एक दो बार नहीं तीन बार चार बार बनाइए इसको, और इसको फिर अगले क्वेश्चन को देखते हैं। बहुत इजी क्वेश्चन है, चलिए उस क्वेश्चन को भी कर लेते हैं। उस क्वेश्चन को देखते हैं, उस क्वेश्चन में है कि आखिर उस क्वेश्चन को देखते हैं और आगे बढ़ते चलते हैं। चलिए सेवन नंबर क्वेश्चन है, मेरे पास क्वेश्चन अवेलेबल है, आप लोग के पास भी क्वेश्चन अवेलेबल होना चाहिए। देखिए सिंपली इसमें दिया है आपको कॉट थीटा बराबर दिया है, कॉट थीटा बराबर आपको दे दिया सात बटा आठ दे दिया। और यहाँ पे दो क्वेश्चन कह रहा है, one plus sine theta, one plus sine theta, one minus sine theta बटा one minus cos theta, one plus cos theta बटा वन माइनस कॉस थीटा। यहाँ से देखिए ये पहला क्वेश्चन है, ठीक है। आपको क्या दिया है यहाँ पे, सिंपली आपको कॉट थीटा का वैल्यू दे दिया है और कॉट थीटा के बराबर मतलब कॉट थीटा का वैल्यू दे करके उससे पूछ रहा है आपको कि one plus sine theta, one minus sine theta बटा one plus one cos theta और वन माइनस कॉस थीटा का वैल्यू आप ज्ञात करके हमको बताइए, ठीक है। चलिए इसको वैल्यू हम निकालते हैं। तो सिंपली हम एक फार्मूला जानते हैं ए प्लस बी, यहाँ से देखिए ए प्लस बी और इंटू ए माइनस बी, हम लोगों ने बचपन से ही पढ़ा है कि इसका मान होता है A square minus B square, इसका वैल्यू होता है, ठीक है। तो देखिए ए प्लस बी है, ए माइनस बी है, तो क्या लिखेंगे, ए का स्क्वायर माइनस साइन थीटा का स्क्वायर, ठीक है, ये दोनों का लिखेंगे। उसके बाद इस नीचे वाला में भी वही हो जाएगा, इसका भी वही हो जाएगा, तो हो जाएगा one minus sine square theta, ये हो गया बटा one minus cos square theta. अब देखिए हम एक फार्मूला जानते हैं one minus sine square theta बराबर होता है कॉस स्क्वायर थीटा। देखिए इसका फार्मूला होता है sine square theta plus cos square theta बराबर वन होता है, ठीक है। इस तरह ये फार्मूला होता है, आप इसको नोट कर लीजिए। यहाँ देखिए one minus sine square theta, cos square theta को रोकेंगे और वन इस साइन स्क्वायर थीटा को इधर ले जाएंगे तो one minus sine square theta हो जाएगा। तो यहाँ से आपका हो जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा बटा नीचे वाला भी हो जाएगा sine square theta, sine square theta. इस तरह इस तरीके से आपका हो जाएगा कॉट स्क्वायर थीटा। अब देखिए कॉट थीटा का मान पता है, ठीक है ना, कॉट थीटा का मान कितना है सेवन बाई आठ, लेकिन कॉट स्क्वायर है तो इसका भी स्क्वायर करेंगे तो आपका आ जाएगा फोर्टी नाइन बटा सिक्सटी फोर, फोर्टी नाइन बटा सिक्सटी फोर आंसर। इस तरीके से आपका बनेगा। सिंपली आपको इसमें एक फार्मूला आपको याद करना है, एक नहीं एक यहाँ पे है तो ये तो पहले से याद होगा, ये वाला फार्मूला आपको याद रखना है, sine square theta plus cos square theta is equal to होता है वन, ठीक है। अब चलिए इसके दूसरे क्वेश्चन को लेके चलते हैं। दूसरा क्वेश्चन इसका बहुत आसान है, यहाँ पे मैं इसको बना देता हूँ। दूसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है, ये कॉट स्क्वायर थीटा का मान निकालिए, देखिए कॉट स्क्वायर थीटा का मान निकालिए। देखिए अभी हमने कॉट स्क्वायर थीटा का ही ना मान निकाला है। कॉट स्क्वायर थीटा बराबर क्या हो जाएगा, यहाँ पे कॉट थीटा का वैल्यू दिया है सेवन बाई आठ दिया है, इसका स्क्वायर करेंगे सिंपली तो आपका आ जाएगा फोर्टी नाइन बटा सिक्सटी फोर। ये भी दोनों का आंसर सेम रहेगा। देखिए ध्यान से देखिए, इसमें कोई भी प्रॉब्लम है तो आप comment बॉक्स में comment दे सकते हैं, वहाँ से मैं आपके प्रॉब्लम को सिंपली पर्सनली आपको समझा दूंगा, ठीक है ना। तो यहाँ से हमको तो नहीं लगता कि आप लोगों को कोई प्रॉब्लम होना चाहिए, चूँकि यहाँ पे सिंपली जो भी फार्मूला यूज किया है वो सभी सब आपके सामने दिया गया है, ठीक है, ठीक है ना। यहाँ से दोनों का यहाँ से सिमिलर हो जाता है, दोनों का यहाँ से फर्स्ट और सेकंड का यहाँ से सिमिलर आंसर इस दोनों का सिमिलर है, ठीक ना, समान है। अब चलिए हम लोग का सातवां क्वेश्चन खत्म हो गया, अब आठवां क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आठवां क्वेश्चन में कह रहा है कि थ्री कॉट ए बराबर चार फोर है, यानी तो जांच करना है one minus tan square A बटा one plus tan square A बराबर है cos square A minus cos sine square A है या नहीं, बराबर है या नहीं, हमको जांच करके बना बताना है। तो क्या है क्वेश्चन है थ्री कॉट ए बराबर फोर, ठीक है। मैं क्वेश्चन लिख रहा हूँ, आप लोग भी इसे साथ साथ करते चलिए। चलिए देखिए यहाँ पे क्वेश्चन है आपका आठ नंबर क्वेश्चन है ना, आठ नंबर क्वेश्चन है थ्री कॉट ए बराबर फोर। तो यहाँ से कॉट ए बराबर सिंपली निकालेंगे, कॉट ए बराबर फोर बाई थ्री हो जाएगा, ठीक है। अब हमको जो कह रहा है वो देखते हैं। कह रहा है हमको टेस्ट जांच करना है, जांच करना है क्या कि one minus tan square A बटा one plus tan square A is equal to cos square A minus sine square, यानी दोनों बराबर है कि नहीं, इक्वल है कि नहीं, ये हमको जांच करके बताना है, ठीक है ना। तो हम डायरेक्ट वैल्यू ही डालते हैं, आपको फार्मूला हम ज़्यादा फार्मूला पे नहीं ले चलते हैं, क्योंकि आपको लगेगा कि सिर्फ फार्मूला पे सर बता रहे हैं, ऐसा नहीं समझ में आएगा। फार्मूला पे थोड़ा बेसिकली नहीं समझ में आता है। तो चलिए मैं वैल्यू ही पुट करके आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो चलिए कॉट ए बराबर क्या होता है, बी बटा पी होता है, ठीक है ना। यहाँ से हम एच का वैल्यू निकालेंगे तो आपका आ जाएगा चार चौका सोलह, तीन तीन नौ, जोड़िएगा तो कितना आ जाएगा पच्चीस, एच बराबर आ जाएगा पाँच, पाँच पच्चीस का वर्गमूल निकालिएगा पाँच आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए अब यहाँ से one minus tan square A, tan का फार्मूला कॉट का उल्टा होता है, तो थ्री बाई फोर हो जाएगा, फोर का स्क्वायर हो जाएगा, वन प्लस थ्री बाई फोर का स्क्वायर हो जाएगा। डायरेक्ट मैं करते चल रहा हूँ, ठीक है। कॉस का देखिए, कॉस का क्या होता है बी बटा एच होता है, तो बी यहाँ से फोर है और एच यहाँ से फाइव आ गया, इसका स्क्वायर हो जाएगा, माइनस साइन का होता है पी बटा एच, थ्री है और फाइव एच, फाइव एच मतलब फाइव, यहाँ देखिए हो गया। अब इसको सिंपली सॉल्व करते हैं। देखिए सिंपली सॉल्व कीजिएगा, मैं इधर इसको सॉल्व कर रहा हूँ। देखिए वन माइनस नाइन बटा सिक्सटीन, वन प्लस नाइन बटा सिक्सटीन बराबर है सिक्सटीन बटा ट्वेंटी फाइव माइनस नाइन बटा ट्वेंटी फाइव, ठीक है। अब यहाँ देखिए इसको सिंपली सॉल्व करिएगा तो सोलह में से नौ गया कितना आ जाएगा, सात बटा सोलह बटा, अब ये जुट जाएगा सोलह नौ पच्चीस बटा सोलह। अब यहाँ से देखिए सोलह सोलह का बराबर पहले कर लीजिए। अब ये देखिए दोनों सेम हैं तो ऊपर घटेगा कितना हो जाएगा, सेवन बटा ट्वेंटी फाइव आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए ये दोनों सेम है, सोलह सोलह कट जाएगा। यहाँ देखिए ये आपका आ गया सेवन बाई ट्वेंटी फाइव इधर का बराबर उधर भी है सेवन बाई ट्वेंटी फाइव। इस तरह से क्या होता है कि हमारा प्रूव्ड होता है, यानी कि सत्य है। क्या लिखेंगे, सत्य। यही दिखाना है कि बताइए कि क्वेश्चन में जो दिया गया है, हम क्वेश्चन में आपको जो दे रहे हैं वो सत्य है या असत्य है, ठीक है। इस तरह से आप दिखा दीजिएगा, आप नोट कर लीजिए, सिंपली इसको नोट कीजिए और फिर आगे को चलते हैं, अगला क्वेश्चन पे चलेंगे, ठीक है ना। चलिए मैं इसको मिटा रहा हूँ। चलिए नाइन नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं। नाइन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है आपका, वो देखिए। नाइन नंबर जो क्वेश्चन है वो आपका कह रहा है कि त्रिभुज एबीसी में, त्रिभुज एक एबीसी में जिसका कोण बीस समकोण है और टेन ए बराबर दे दिया वन बाई रूट थ्री, तो निम्नलिखित का मान ज्ञात करना है। देखिए बहुत इजी क्वेश्चन है। पहले एक त्रिभुज बना लेंगे जिसमें ए बी समकोण है और सी यहाँ पे है, ठीक है ना, बी समकोण है, ओके। अब इसमें टेन ए का वैल्यू दे दिया गया है आपका नाइन नंबर में, टेन ए का वैल्यू दे दिया है वन बाई रूट थ्री, ठीक है। अब देखिए इसमें देखिए टेन बराबर फार्मूला क्या होता है, पी बटा बी। यहाँ से पी हम निकाल लेंगे। देखिए पी कैसे निकालेंगे, अब हम क्वेश्चन के अकॉर्डिंग निकालेंगे। वही पहले वाला क्वेश्चन याद कीजिए जिसमें हम कोण के नज़रिया से देखते थे, ठीक है ना। पिछले क्लास में हम लोग ने बताया था, सीखा था कि कोण के नज़रिया से कैसे हम क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। यहाँ देखिए यहाँ से हम दो चीज़ का वैल्यू दिया है तो हम सिर्फ एच का वैल्यू यहाँ पे मान पता कर सकते हैं, लेकिन हम पी और बी को यहाँ पे बैठा नहीं सकते। चलिए एच का वैल्यू ही पता कर लेते हैं। एच बराबर होता है क्या, root under P square plus B square. तो पी स्क्वायर वन का स्क्वायर वन ही हो जाएगा और रूट थ्री का स्क्वायर थ्री, यानी तीन और एक चार हो जाएगा, चार का वर्गमूल क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा, ठीक है। अब चलिए यहाँ से पहला क्वेश्चन है आपका sine A into cos A plus cos A into sine C. यहाँ से दो क्वेश्चन, दो क्वेश्चन आपका, मतलब पहला क्वेश्चन दिया गया है। देखिए यहाँ पे दो एंगल है, ए है और सी है।
सॉरी ये साइन सी है, कॉस सी है। एक बार और क्वेश्चन मिला लेते हैं, sine A cos C cos A sine C. यहाँ पे दो एंगल किस के नज़रिया से आपको देखना है। पहले एच का मान हम लोग यहाँ पे लिख देते हैं, एच का मान दो आ गया, हमको दो नज़रिया से देखना है, ठीक है। पहले ए के नज़रिया से, उसके बाद सी के नज़रिए से। चलिए ए के नज़रिए से सामने वाला लंब हो जाएगा, तो हम पहले इसका पी बटा एच होता है, तो पी देखिए सामने वाला पी हो गया, तो यहाँ से पहले इसका वैल्यू डाल दीजिए। तो सामने वाला पी कितना दिया गया, चलिए हम उतना नहीं जाते हैं, सिंपली हमको पता है पी और बी पता है ना, यहाँ पे लंब और क्या हमको पता है, लंब और कर्ण आधार तीनों पता है, तो डायरेक्ट इसका वैल्यू ही पुट कर दीजिए। तो पी बटा एच होता है साइन ए के नज़रिया से देखिएगा तो सामने वाला लंब हो जाएगा, तो लंब कितना दिया हुआ है, एक दिया हुआ है, तो एक बटा एच का मान कितना है दो। और कॉस सी, कॉस सी के नज़रिया से आइएगा तो ये हो जाएगा, कॉस सी के पहले टेन ए बराबर तो दिया ही है कि हमको पी बटा एच दिया है पता है, तो हम वैल्यू वहाँ पे रखने की कोई ज़रूरी नहीं है, ठीक है। इस क्वेश्चन को डायरेक्ट भी हम बना सकते हैं, कैसे देखिए यहाँ पे कॉस सी का मान कितना होता है, कॉस सी के बराबर क्या होता है बी बटा एच, बी कितना दिया हुआ है रूट थ्री, एच है दो, प्लस कॉस ए बराबर कितना होता है बी बटा एच, तो बी है रूट थ्री एच दो है, और साइन सी बराबर क्या हो जाएगा पी बटा एच, पी कितना है वन बाई टू, ठीक है। इस तरह से आप इसको कर सकते हैं। ओके, अब चलिए नहीं एक, एक तरह से और यहाँ पे आपका चेंज हो जाएगा ना, यहाँ पे ये आप ऐसा नहीं करिएगा, ठीक है। डायरेक्ट यहाँ पे पी और बी दिया हुआ है तो इस तरह से आप मान इसका नहीं पुट कर सकते हैं, ठीक है। ये ऐसे कीजिएगा तो ये गलत हो जाएगा। अब चलिए इसको कैसे करना है, पहले इसका मान पुट कर दीजिए। क्या है, ए है तो ए के नज़र सामने वाला लंब है, थीटा है कि ए है, हाँ चलिए ए दिया है ना, टेन ए बराबर, चूँकि ए कोण हमको दे दिया है वन और रूट थ्री। अब यहाँ से हम ए और सी का वैल्यू यहाँ से डिसाइड करेंगे। साइन ए के नज़रिए से देखेंगे तो सामने वाला लंब तो वन बाई टू हो जाएगा। अब कॉस सी के नज़रिए से देखिए तो आपका क्या हो जाएगा, आधार आधार ये हो जाएगा वन हो जाएगा, तो इंटू वन बाई टू हो जाएगा। प्लस कॉस ए के नज़रिए से देखिएगा तो सामने वाला लंब तो रूट थ्री बाई दो, और साइन सी के नज़रिए से देखिएगा तो ये हो जाएगा लंब तो रूट थ्री बाई अब दो, यहाँ से वन बाई फोर आ जाएगा, plus root three into root three three बटा और टू इंटू टू फोर, यानी कि दोनों का एलसीएम लीजिएगा तो वन इंटू थ्री बराबर थ्री प्लस थ्री प्लस वन यानी फोर बटा फोर, कट करके एक आंसर आ जाएगा। यहाँ से आपका एक आंसर आ जाएगा। जो मैंने पहले बताया ना उस तरीका से आप लोग मत बनाइएगा कि डायरेक्ट पी बी का मान दिया है और पुट कर दिया, इस तरह से आपका क्वेश्चन गलत हो जाएगा, ठीक है, आंसर गलत आएगा। अब चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन है दूसरा नंबर क्वेश्चन जो दिया है आपका cos A cos A into cos C, Minus sine A into sine C, ठीक है, यहाँ दिया हुआ है। चलिए इसी क्वेश्चन, इसी पे वैल्यू पुट करना है तो कॉस ए का वैल्यू पुट कीजिएगा। ए के नज़रिए से सामने वाला लंब तो रूट थ्री बटा टू आ जाएगा, और कॉस सी के नज़रिए से देखिएगा तो वन बटा टू आ जाएगा। यही काम इसमें हो जाएगा। साइन ए के नज़रिए से देखिए तो सामने वाला लंब तो वन बाई टू, और साइन सी के नज़रिए से सामने वाला लंब तो into three root three by two. अब यहाँ से क्या आ जाएगा, रूट थ्री बाई फोर आ जाएगा minus root three by four. अब दोनों सेम सेम है, कट करके क्या आ जाएगा जीरो, यानी कि दूसरा का आंसर क्या आ गया मेरा जीरो। देखिए बहुत ईजी क्वेश्चन था, सिर्फ हमको देखने का नज़रिया चेंज करना है, एंगल बैठाना है और वैल्यू पुट करके कट काट देना है, ठीक है। कटने वाला होगा तो काट देंगे। इसका जीरो मेरा आंसर आ गया। चलिए नोट कीजिए आप लोग। अब अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है त्रिभुज पी क्यू आर में जिसका कोण क्यू समकोण है, P R plus Q R बराबर आपको दे दिया है और पी क्यू बराबर दे दिया, यानी दो भुजा को जोड़कर वैल्यू दिया है और एक भुजा का वैल्यू दिया है, ठीक है। उसके बाद साइन पी, कॉस पी और टेन पी का मान ज्ञात करने के लिए बोल रहा है। देखिए बहुत ईजी क्वेश्चन है, थोड़ा सा है, थोड़ा इसमें समय लगेगा लेकिन बहुत ईजी है। चलिए देखते हैं कि क्या है दसवां क्वेश्चन। चलिए चलिए हम लोग दसवां क्वेश्चन को लेकर आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है। दसवां क्वेश्चन आपका कह रहा है, यानी मतलब क्वेश्चन जो है उसको हम पढ़ के बताते हैं आपको। त्रिभुज पी क्यू आर में जिसका कोण क्यू समकोण है, जिसमें पी आर प्लस क्यू यानी दो भुजा को जोड़कर इकट्ठे मान दे दिया है ट्वेंटी फाइव यानी पच्चीस दे दिया, और पी क्यू जो है पाँच सेंटीमीटर दिया है, ठीक है। तो हमको साइन पी, कॉस पी और टेन पी का मान ज्ञात करना है, ठीक है। अब चलिए यहाँ पे देखते हैं आपका दसवां नंबर क्वेश्चन जो है, इसमें त्रिभुज एक बनाना है पी क्यू आर। देखिए त्रिभुज है P Q R, P Q जिसमें क्यू समकोण है आर, यहाँ पे दो भुजा का आपका मान दे दिया है, दो भुजा का मान है यानी पी की P R plus Q R, यहाँ पे दे दिया है P R plus Q R is equal to twenty five, और एक भुजा दिया है आपका पी क्यू बराबर फाइव सेंटीमीटर, फाइव सेंटीमीटर। अब देखिए, ठीक है, अब यहाँ से देखिए दो भुजा का मान है, पहले पी क्यू का मान देखिए क्या दे दिया है, फाइव सेंटीमीटर ये दे दिया। लेकिन हमको तो पता है ना कि ये दो भुजा का मान रहता है और तो तीसरा भुजा का मान हम लोग निकाल लेते हैं, लेकिन इसमें दो भुजा को शामिल कर दिया है, एक जगह जोड़ दिया है और जोड़ने के बाद उसका वैल्यू परिकलित करना है, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा सा हमारा प्रोसेस बढ़ेगा लेकिन बहुत ईजी है, थोड़ा सा तरीका चेंज हो जाएगा और क्या, दूसरा कुछ नहीं होगा। चलो देखो आप लोग खाली ध्यान से देखते रहो, बहुत आसान से बने, आसानी तरीका से बन जाएगा, आसानी से बन जाएगा, ठीक है। अब देखो P R plus Q R यानी is equal to twenty five, P R plus Q R twenty five दे दिया है। अब चलिए इसमें से किसी का वैल्यू निकाल दीजिए, इसका वैल्यू निकालिए या इसका वैल्यू निकालिए। चलिए हम लोग पी आर का ही वैल्यू निकालते हैं। तो पी आर बराबर होता है रूट अंडर यानी एच स्क्वायर बराबर P square minus B square, तो क्या हो जाएगा क्यू आर, क्यू आर का स्क्वायर प्लस पी क्यू का स्क्वायर, प्लस होता है इसमें, ठीक है ना। एच वाला निकालने में हमको प्लस का यूज होता है। अब देखिए यहाँ से देखिए क्यू आर आपको है कितना दिया हुआ है, क्यू आर का होल स्क्वायर है, ठीक है, पी आर का होल स्क्वायर। चूँकि आपको दिक्कत ना हो, बाद में मैं डायरेक्ट वैल्यू पुट करूँगा ना तो आपको यहाँ पे दिक्कत ना हो, ठीक है। अब देखिए क्यू आर बराबर क्या लिख सकते हैं, पच्चीस माइनस पी आर लिख सकते हैं। देखिए पच्चीस माइनस पी आर लिख सकते हैं का whole square plus P Q का होल स्क्वायर, ये लिख सकते हैं। अब चलिए ये पी आर चलते आएगा, चूँकि इसी का तो मान निकल रहा है ना। तब देखिए पच्चीस का स्क्वायर कितना हो जाएगा, छः सौ पच्चीस माइनस पी आर स्क्वायर हो जाएगा, plus P square minus two A B हो जाएगा। तो टू यानी दो गुने पच्चीस गुने P R plus P Q का स्क्वायर हो जाएगा। आप देखिए यहाँ पे P R is equal to हो जाएगा छः सौ पच्चीस और यहाँ से छः सौ पच्चीस plus P R square minus पचास P R plus P Q square. अब देखिए ये रूट है, इधर आके क्या करेगा, स्क्वायर करेंगे। पी आर स्क्वायर बराबर हो जाएगा छः सौ पच्चीस plus P R square minus पचास P R plus P Q square, ठीक है, पी क्यू स्क्वायर। अब देखिए यहाँ से पी आर स्क्वायर प्लस में है और दोनों प्लस में है, इधर ये इधर है या ये इधर है, दोनों क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, यानी सेम सेम खत्म हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे माइनस पचास पी आर है प्लस पी क्यू स्क्वायर और छः सौ पच्चीस है, तो माइनस वाला को हम एक साइड कर देते हैं। देखिए तो आ जाएगा माइनस इधर आएगा तो हो जाएगा पचास P R is equal to हो जाएगा छः सौ पच्चीस प्लस पी क्यू, ठीक है। अब देखिए यहाँ आ गया पी क्यू का वैल्यू कितना दिया है, फाइव, यहाँ पे वैल्यू पुट कर दीजिए, फाइव का स्क्वायर कर दीजिए, यहाँ से फाइव का स्क्वायर कीजिएगा तो पच्चीस आ जाएगा। अब यहाँ पे जुटेगा तो क्या आ जाएगा, छः सौ पचास आ जाएगा, तो पी आर बराबर हो जाएगा छः सौ पचास बाई पचास, कट क्या आ जाएगा, क्या आ जाएगा, पी आर बराबर तेरह पच्चीस पैंसठ यानी तेरह आ जाएगा। पी आर का वैल्यू कितना आ गया, पी आर का वैल्यू तेरह आ गया। जब ये तेरह आ गया तो हम आस, आस, आसान तरीका है कि हम क्यू आर का वैल्यू निकाल लेंगे। कैसे निकालेंगे क्यू आर का वैल्यू, यहाँ पे डाल दीजिए P R plus Q R बराबर क्या है, पच्चीस है। अब देखिए हमको पी आर कितना आ गया, पी आर आ गया तेरह, तो पी क्यू निकाल क्यू आर निकालना है तो तेरह प्लस क्यू आर बराबर पच्चीस। अब ये तेरह प्लस में इधर जाएगा क्या करेगा, माइनस में, क्यू आर बराबर आ जाएगा आपका बारह, ये क्या आ जाएगा बारह। चलिए इतना हम जब निकाल ही लिए तो हम आसान है कि अब वैल्यू पुट करना, वैल्यू पुट करने में क्या है, साइन पी है, साइन पी का वैल्यू पुट करना था, पी कोण यहाँ पे है तो सामने वाला लंब हो जाएगा, तो सामने वाला लंब हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, बारह बटा तेरह आंसर आ जाएगा, बारह बटा तेरह साइन पी का आ जाएगा। दूसरा है कॉस पी का वैल्यू निकालना है, कॉस पी का वैल्यू क्या होता है, बी बटा एच, तो बी क्या है पाँच, पाँच बटा एच का वैल्यू तेरह, ये आपका आ गया। और तीसरा है टेन पी का वैल्यू, टेन पी बराबर होता है पी बटा बी, तो बारह बटा तेरह, बारह बटा पाँच, इस तरह से आप आंसर निकाल सकते हैं। देखिए मेनली क्या दिक्कत होता है ये क्वेश्चन में ना, हम उसको बताते हैं। मेनली आपका पी आर नहीं निकल पाता है, ये जो हमने पी आर निकाला है ये नहीं निकल पाता है, क्योंकि इसमें हम कहीं ना कहीं प्लस माइनस में फंसी रह जाते हैं। देखिए मैंने यहाँ पे आके पाँच का स्क्वायर किया, कोई यहीं पे पी क्यू का वैल्यू डाल के पाँच का स्क्वायर पच्चीस कर देता, लेकिन मैंने मैंने यहाँ पे आगे किया, ठीक है ना। कहीं भी आप कर सकते हैं, ये आपकी कैलकुलेशन के ऊपर है, आप आपका दिमाग कितना काम करता है उसके ऊपर डिसाइड करता है, डिपेंड करता है कि आपका दिमाग कितना सोच सोचता है, कितना समझता है, ठीक है ना, तो उसके ऊपर डिपेंड करता है। तो देखिए इसको एक बार नहीं दो तीन बार प्रैक्टिस कीजिए, आसान आसान है, बन जाएगा आपसे। चलिए अब इसी को, अब ये ख़त्म हो गया। चलिए इससे अगला क्वेश्चन को लेते हैं। अगला क्वेश्चन मेरा क्या है वो मैं पढ़ के आपको बताता हूँ। तो आपका अगला क्वेश्चन है, ठीक है, मेरे पास बुक है, मैं उसी से क्वेश्चन को पढ़ रहा हूँ, ठीक है ना। बताना है, बताइए कि निम्नलिखित कथन सत्य है या असत्य है, कारण सहित अपने उत्तर की पुष्टि करना है, ठीक है। तो पहले इसको मैं मिटा देता हूँ, मैं कारण भी बताऊंगा कि आखिर क्यों सही है और क्यों सही नहीं है, ठीक है। ये लास्ट क्वेश्चन है, इसको ध्यान से देखिए, क्योंकि कहा जाता है ना कि अंत भला तो सब भला। चलिए इस चैप्टर का ये लास्ट क्वेश्चन है, तो इसको बढ़िया से करते हैं। और इस चैप्टर में जो भी प्रॉब्लम आता है, आप comment बॉक्स ओपन है, comment बॉक्स में अपना comment भेजते रहिए, ठीक है। आपको पढ़ाई कैसा लग रहा है, आपका क्लास, आपको क्लास कैसा पसंद आ रहा है कि नहीं आ रहा है, आप इसका भी comment बॉक्स में आप लिख सकते हैं, ठीक है। आपके एक एक लाइक के लिए हम लोग इतना मेहनत करते हैं, आप एक लाइक कीजिएगा, हमको मोटिवेट मतलब मोटिवेशन हो जाते हैं अंदर से कि चलिए और क्वेश्चन और आपके लिए कुछ नया नया चीज़ सीखने के लिए लाते रहें, हम भी सीखे और आपको भी सिखाएं। क्योंकि बोला जाता है ना, बड़े बुजुर्ग कहते हैं ज्ञान बांटने से बढ़ता है, तो वही हम लोगों ने हम लोग कर रहे हैं। एक हमारे सर है, मनोहर सर भी है, तो वो भी अब साइंस का लेकर आ ही रहे हैं, वीडियो भी उनका अपलोड होता ही जा रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन करते हैं, फिर उसके बाद आपसे बात करते हैं। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है कि बताना है कि निम्नलिखित कथन सत्य है असत्य, कारण सहित अपने उत्तर की पुष्टि करना है। देखिए बोल रहा है टेन ए का मान सदैव एक से कम होता है। देखिए टेन ए का मान सदैव एक से कम होता है, एक से कम होता है, ठीक है। तो देखिए ये गलत है, एक से कम और एक तक दोनों में फर्क है। क्या फर्क है देखिए, अगर आपको कहे कि कोई एक रुपया मैं तुमको देता हूँ और एक से कम रुपया देता हूँ, तो एक तो बोल रहा है कि एक रुपया देता हूँ, एक रुपया में सौ पैसा होता है तो सौ पैसा आपको दिया, लेकिन एक से कम में क्या होता है ना, एक से कम में निन्यानवे पैसा हो गया, अंठानवे, पंचानवे, कोई भी हो गया, नब्बे पैसा हो गया, कुछ भी दे सकता है। एक पैसा भी आपको दे सकता है, दस पैसा भी आपको दे सकता है, यानी एक से कम मतलब एक से एक रुपया से कम कुछ भी दे सकता है। लेकिन हम जानते हैं कि आगे हमको पढ़ना है, टेन पैंतालीस का जो मान होता है, पैंतालीस डिग्री का मान होता है, वो एक होता है। अब देखिए टेन पैंतालीस, टेन का जो वैल्यू एक है, लेकिन क्वेश्चन कह रहा है एक से कम, तो यहाँ पे हम लिखेंगे कि हमारा कथन गलत है, हमारा कथन गलत है, गलत गलत है, क्योंकि कारण में, कारण में देना है क्योंकि टेन पैंतालीस का मान एक होता है, ये कारण में हम दे देंगे, ठीक है। ऐसे आपको कारण में देना है, ठीक है। अब देखिए अगला देखते हैं, दूसरा देखते हैं। दूसरा है कोण ए के किसी मान के लिए सेक ए बराबर बारह बटा तेरह, ए के किसी मान के लिए सेक ए बराबर है बारह बटा तेरह। अब देखिए यहाँ पे एच बटा बारह बटा पाँच है, सॉरी एच बटा बी होता है। तो एक चीज़ आपको हम बार बार बताते आ रहे हैं कि त्रिभुज में, त्रिभुज के तीनों भुजा में सबसे बड़ी भुजा कर्ण होती है। अब जब सबसे बड़ी भुजा कर्ण है तो यहाँ पे बेस को सबसे बड़ी भुजा बनाया है, कर्ण को सबसे छोटी भुजा बना दिया है। तो ये कभी पॉसिबल है? हमको तो पॉसिबल नहीं लगता, आप भी पॉसिबल मत बनाइएगा, ठीक है। ये पॉसिबल होता ही नहीं है, ठीक है ना। चूँकि एच जो यहाँ पे नहीं, सॉरी, ये आपका पॉसिबल है चूँकि एच बड़ा है और बी छोटा है। चूँकि देखिए हाँ एच बड़ा ये पॉसिबल है, ठीक है, ये क्वेश्चन जो है पॉसिबल है। लेकिन आपका क्वेश्चन अगर यही कर दिया जाए, पाँच ऊपर कर दे बारह नीचे कर दे, तो जब एच किसी भी क्वेश्चन में छोटा कर दिया जाए ना तो वो क्वेश्चन ही आपका गलत है, चूँकि एच का वैल्यू हमेशा बड़ा होता है। लेकिन इस क्वेश्चन में क्या दिया है, इस क्वेश्चन में आपका दिया है कि एच जो है बड़ा दिया है और उसके बाद कोई भी मतलब भुजा हो वो छोटा दे तो चलेगा, वो सत्य है। तो हमारा दूसरा क्वेश्चन क्या है, सत्य है, सत्य है। कारण में क्या दीजिएगा, कारण में दीजिएगा क्योंकि, क्योंकि जो त्रिभुज की का सबसे बड़ी भुजा होती है वो इसमें सही दिया गया है, क्योंकि त्रिभुज की सबसे बड़ी भुजा यहाँ पे बारह दिया गया है, ठीक है। इस तरह से आप लिख लीजिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं, समझते हैं अगला क्वेश्चन क्या है इसका। तीसरा, कॉस ए कोण ए के कॉसेंट के लिए एक संक्षिप्त रूप है। तो क्या है, ये गलत है, कॉसेंट नहीं होता है, ये कॉसेंट का संक्षिप्त रूप दिखा रहा है, वो कॉसेंट है कॉसेस ए का, कॉसेस ए का वो मतलब संक्षिप्त कॉसेंट जो है, कॉसेंट का संक्षिप्त रूप कॉसेस ए है, ठीक है। तो ये आपका गलत हो जाता है, ठीक ना। अब चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला में है कॉट ए, कॉट और ए के बीच गुणनफल होता है, ठीक है। कॉट ए और कॉट ए के बीच कभी गुणनफल नहीं होता, क्योंकि कॉट ए ये जो ए है ना, ये गुणनफल नहीं है, गुणना का चिन्ह नहीं है, ये इसका कोण है, रिलेशन दिखाता है। ये कोण है, एक दूजे के बिना ये अधूरा है, ठीक है ना, कोई इसका वैल्यू नहीं रह जाएगा जब एक दूजे के साथ वो मिलेगा नहीं, ठीक है ना। ये इसका कोण है, प्रॉपर रिलेशन दिखाता है, रिलेशन ये दिखाता है, ठीक है। तो ये गुणनफल नहीं है, ये आपका असत्य है, ठीक है, ये आपका असत्य है। अब चलिए लास्ट क्वेश्चन देखते हैं।
किसी भी कोण थीटा के लिए साइन थीटा बराबर, देखो ये देखिए मैंने अभी बात किया आपसे फोर बटा थ्री। अब देखिए मैंने अभी ही जस्ट आपसे कुछ समय पहले यानी दूसरे नंबर में साथ बात किया था ना, हाँ सेक थीटा सेक के बराबर बात किया था कि बारह बटा पाँच, यहाँ पे एच बड़ा दिया है और बी छोटा दिया है, ये सही है। लेकिन यहाँ पे देखिए साइन थीटा का मान हम जानते हैं पी बटा एच होता है, यहाँ पे देखिए एच को छोटा कर दिया पी को बड़ा कर दिया, ये कभी पॉसिबल है? अभी मैंने ना दूसरा क्वेश्चन में समझाया आपको कि ये पॉसिबल नहीं है, क्योंकि हमेशा हम जानते हैं त्रिभुज की सबसे बड़ी भुजा, सबसे बड़ी भुजा एच होती है। ये भुजा हम दोनों, ये भुजा अलट पलट हो सकता है, कोण के अकॉर्डिंग ऊपर नीचे जा सकता है, लेकिन ये जो है साइन थीटा ये पी के अकॉर्डिंग है, जो एच के अकॉर्डिंग, ये एच जो है हमेशा त्रिभुज की बड़ी भुजा होगी होगी होगी। ठीक है, इस तरीके से हम लोगों ने आठ दशमलव एक का पूरा क्वेश्चन कंप्लीट कर लिया है। आप आई होप आप लोग भी कंप्लीट कर लिए होइएगा। अगर आपने कंप्लीट नहीं किया तो वीडियो को एक बार नहीं दो तीन बार बैक करके देखिए, यहाँ पे पीछे करके देखिए, ठीक है, आपको प्रॉपर समझ में आ जाएगा। ठीक है, इस वीडियो में पूरा आपका आठ दशमलव एक है, इसका दो क्वेश्चन पहले वाले वीडियो में है, वो आप देख सकते हो वहाँ से, पहला और दूसरा क्वेश्चन है वो इंट्रो वाला वीडियो में है। ठीक है, तो चलिए अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो एक लाइक कीजिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए, चूँकि आपका एक एक लाइक एक एक comment हमारे लिए मोटिवेट का कारण बनता है और नए नए उत्साह से, रोज़ नए नए उत्साह से आपके लिए वीडियो शूट करने का मन करता है। ठीक है, और अंदर से एक अच्छा सा फीलिंग आता है कि चलिए हम जो सीखे हैं वो दूसरों को बढ़ाते हैं। चूँकि साइंस में एक बार मैंने कहीं पे पढ़ा था कि जो आपको मिल रहा है वो एक दिन की मेहनत नहीं है, आपको जो दिया जा रहा है यानी कि आपको जो पढ़ने के लिए दिया जा रहा है, साइंस के किसी एट नाइन्थ या टेंथ के बुक में मैंने एनसीईआरटी के बुक में पढ़ा था कि आपको जो दिया जा रहा है ये आपका एक दिन का मेहनत नहीं है, ये आपके पूर्वजों द्वारा किए गए हजारों वर्ष यानी सैकड़ों वर्ष की मेहनत है। ये धरोहर के रूप में आपको दिया जा रहा है, इसको आपको नष्ट करने का कोई अधिकार नहीं है। इससे आप सीखिए, इससे आप ज्ञान लीजिए और इसी को अगले पीढ़ी को आप इससे कुछ इम्प्रूव कीजिए, इसमें कुछ बढ़ाइए और अगले पीढ़ी को आप सौंप के चले जाइए। आप इसमें कुछ कर सकते हैं तो कीजिए और अगले पीढ़ी को सौंप के चले जाइए। बहुत अच्छा बात लगा था, इसलिए मैंने सोचा कि आपको बता दूं कि सही बात है कि अगर हमको कुछ मिला है धरोहर के रूप में, अगर मान लिया जाए हमें संपत्ति ही मिलती है, घर परिवार का बंटवारा होता है, जो संपत्ति जो भी ज़मीन उमीन मिलता है, घर मिलता है, तो हमारा जो कर्तव्य बनता है हम उस धरोहर को बचा के उसको और सुंदर बना के उसको और विकास करके उसमें और वृद्धि विकास करके उसको आगे की ओर बढ़ाएं, ना कि उसको बेच बाच करके ख़त्म कर दे, ना कि उसको नष्ट कर दे। ये हमारा कदापि जो उद्देश्य नहीं रहता है। ठीक है, हमारा उद्देश्य यही रहता है जो हमारे पूर्वज हमको दे के गए हैं उसको आगे बढ़ाने के लिए। आप भी अपने जीवन में इस चीज़ को उठा उतारिए कि अगर आपको कुछ दिया जा रहा है, कुछ सिखाया जा रहा है, तो ये एक दिन का मेहनत नहीं है, ये मेरा मेहनत नहीं है, हम भी सीख कर ही आपको सिखा रहे हैं, ये मेरा मेहनत नहीं है, मैंने अकेले मेहनत नहीं किया है, हमारे पूर्वज द्वारा किए गए अनगिनत दिनों के मेहनत, अनगिनत रातों के मेहनत, अनगिनत परिश्रम का फल हम लोग यहाँ पे पढ़ रहे हैं, जिसके कारण हम लोग आज देख सकते हैं कितना अच्छा मोबाइल है, टेक्नोलॉजी का युग आ गया है। ये सब पढ़ाई के बदौलत ही हो सका है। तो आप लोग पढ़िए, मन लगा के पढ़िए, मोटिवेट होते रहिए और ऐसे ही फिर से मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।